नमस्कार, मैं रोहित महाजन आज आपके सामने एक फिर से नई वीडियो लेके आ गया हूं। तो आज हम डिस्कस करेंगे ADULT BCG VACCINATION प्रोग्राम के बारे में डीपली से, और हम डिस्कस करेंगे आशा कार्यकर्ता क्या का, क्या काम है, उन्होंने जो है घर घर जाके कौन सा सर्वे करना है और फॉर्म जो है कैसे फिल किया जाता है आशा लेवल पे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें, वीडियो को लाइक करें, सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाइए ताकि आपको जो है नोटिफिकेशन आ सके। और डिस्क्रिप्शन में मैं एक लिंक दे दूंगा पुरानी वीडियो का, पहले भी हम एक वीडियो ऐसी बना चुके हैं जिसमें आपको सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन दी गई है। तो अभी हम डिस्कस करेंगे कि bcg vaccination किस किस कैटेगरी को लगनी है। पहले तो आपको ये क्लैरिटी होनी चाहिए। तो देखिए क्या है टीबी, क्या है bcg vaccination. ये एक टीबी से बचाव का टीका है, बचपन में भी सभी को लगा होगा ये टीका, ठीक है। तो ये जो है नया टीका लॉन्च किया जा रहा है जिससे क्या होगा, टीबी से बचाव होगा सभी को। तो इसमें कुछ कैटेगरीज आती हैं, वो कौन कौन सी कैटेगरीज हैं जिनको ये टीका लगवाना ज़रूरी है ताकि उनको जो है फ्यूचर में जो है टीबी से उनका बचाव हो सके। तो देखिए सबसे पहली कैटेगरी क्या है, सिक्सटी प्लस यानी कि साठ साल या उससे अधिक उम्र के सभी व्यक्तियों को ये टीका जो है लगेगा। यानी कि सिक्सटी प्लस में तो सारी पॉपुलेशन आ जाती है जिनको ये टीका लगना है। पहली कैटेगरी तो ये आ गई, ठीक है, साठ वर्ष से ज़्यादा आयु के व्यक्ति। अब सबसे पहली कैटेगरी दूसरी कौन सी आ गई, टीबी जिनको जो है पिछले पाँच वर्षों में था उनको भी ये टीका जो है लगना है। सेकंड कैटेगरी आ गई टीबी रोगियों का संपर्क पिछले तीन वर्षों में। अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जिनका संपर्क लास्ट थ्री ईयर से टीबी रोगियों से है तो उनको भी ये टीका लगना है। बॉडी मास इंडेक्स यानी कि बीएमआई जिनका अठारह या अठारह से कम है, जो लोग अत्यंत दुबले पतले होते हैं जिनका वेट लगभग पैंतालीस से कम होता है और वो अठारह साल से ऊपर होते हैं, तो उनको भी जो है ये टीका लगेगा। स्वयं सूचित पूर्व में या वर्तमान में धूम्रपान करने वाले यानी कि स्मोकर्स जो स्मोकिंग करते हैं या पहले कर चुके हैं उनको भी ये टीका लगना है। स्वयं सूचित मधुमेह रोगी यानी कि शुगर पेशेंट जो होंगे उनको भी ये टीका लगना है। तो ये जो है छः कैटेगरी ऐसी हैं जिनको जो है टीका लगना है। तो ये bcg vaccine एक टीबी से बचाव का टीका है जो इन सिक्स कैटेगरीज को जो है लगेगा। पहले तो आशा वर्कर को ये चीज़ें जो है क्लियर होनी चाहिए कि टीका लगना किसको है ना। तो घर घर जाके आशा वर्कर जो है लाइन लिस्टिंग बनाएंगी, वो एक प्रकार की आपकी प्री बुकिंग होगी। अगर आप जो है घर जाके आशा वर्कर सर्वे करेंगी और लाइन लिस्ट तैयार करेंगी कि किस किस ने जो है टीका लगवाना है, तो उसी हिसाब से वैक्सीन आएगी। तो इसको हम एक प्रकार से प्री बुकिंग भी बोल सकते हैं कि जो भी लोग लगवाना चाहते हैं वो अपनी जो है प्री बुकिंग इस प्रकार से करवा सकते हैं। तो अब हम डिस्कस करते हैं किन को ये टीका नहीं लगना है। अठारह वर्ष से कम जिनकी आयु है उनको ये टीका नहीं लगेगा। सेकंड है सहमति नहीं दे सकते। इसका मतलब है कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मेंटली तौर पे परेशान होते हैं और वो सहमति नहीं दे सकते, तो उनको ये टीका नहीं लगेगा। गंभीर रूप से बीमार या बिस्तर पर पड़े हुए व्यक्तियों को भी नहीं लगेगा। तो गर्भावस्था और स्तनपान कराने वाली लेडीज़ को भी नहीं लगेगा। वर्तमान में व्यक्ति टीबी उपचार ले रहे हैं, यानी कि टीबी रोकथाम थेरेपी पर हैं, लॉस्ट टू फॉलोअप मरीज जो होते हैं उनको भी ये टीका नहीं लगेगा। हाँ, मान लो कि किसी की टीबी की दवाई ख़त्म होने को एक महीना है तो वो अपना जो है नाम लिखवा सकते हैं, क्योंकि अगर आपका टीबी का उपचार पूरा हो चुका है तो आपको ये टीका जो है लग जाएगा। एचआईवी, कैंसर जैसी ज्ञात बीमारियों, कुछ लोग ऐसी दवाई खा रहे हैं जिनसे इम्यूनिटी कम होती है, उनको भी ये टीका नहीं लगेगा। प्रत्यारोपण में ट्रांसप्लांट या ऑर्गन डोनेट वालों को भी ये टीका नहीं लगेगा। bcg या किसी टीके के प्रति ज्ञात गंभीर प्रक्रियाओं वाले व्यक्ति को भी नहीं लगेगा। एचआईवी के उच्च जोखिम वाले इतिहास वाले व्यक्ति जैसे MSM, C S W, IDU, transgender, TG oblique हिजड़ा आदि पिछले तीन महीनों में खून चढ़ाया हो तब भी ये जो है नहीं लगेगा। तो ये कुछ कैटेगरीज ऐसी हैं जिनको ये टीका नहीं लगेगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो सभी आशा वर्कर्स की ट्रेनिंग जो है सीसीपी जो उनका है, सीसीपी इंचार्ज द्वारा ये ट्रेनिंग उनको करवा दी जाएगी। तो सीसीपी हैंडलर्स जो भी होते हैं, कोल्ड चेन पॉइंट जहाँ से वो वैक्सीन लेते हैं, तो वहाँ पे उनकी सभी आशा वर्कर की ट्रेनिंग हो जाएगी। ट्रेनिंग होने के बाद उनको जो है तुरंत ये सर्वे स्टार्ट कर देना है, क्योंकि जनवरी में ये वैक्सीन लगना शुरू हो जाएगी और जो है दिसंबर में ही आपको हेड काउंट पूरे करके जो है लिस्ट तैयार करके देनी होगी। और आशा वर्कर को इसका इंसेंटिव भी मिलेगा। देखिए, जैसे कोविड की वैक्सीन आई थी तो उससे क्या होता था कि कोविड का खतरा कम हो जाता था, पर कोविड ठीक नहीं होता था। तो उसी प्रकार से ये टीबी की वैक्सीन है जिसको हम bcg बोल रहे हैं, तो ये भी टीबी से बचाव की एक वैक्सीन है। अगर मान लो किसी को टीबी होता है तो वो जो है नॉर्मल टीबी होगा, उससे उनको जो है ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, यानी कि खतरनाक वाला टीबी उनको नहीं होगा। तो ये जो सर्वे है आशा वर्कर ने जब उनकी ट्रेनिंग हो जाएगी उसके दस दिन के अंदर अंदर जो है कंप्लीट करना है।
और आरआई अगर सेशन है उनके, उनको वो डेज़ जो है इंक्लूड नहीं करने हैं, ठीक है। और अगर जैसे मान लो उनका जो है सैटरडे को जो हेल्थ मिला होता है, अगर वो भी है तो उनको वो डे जो है इंक्लूड नहीं करने हैं। देखिए, जैसे ही आपकी ब्लॉक लेवल ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती है, उसके बाद आशा वर्कर की सीसीपी वाइज जो है ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती है। तो जब ब्लॉक लेवल ट्रेनिंग anm की जो है कंप्लीट हो जाती है तो उन्होंने सबसे पहले काम क्या करना है, ये फॉर्म आपको दिख रहा है एच सी ज़ीरो फॉर्म, ये आपको राइट हैंड साइड में दिख रहा है ना, एच सी ज़ीरो फॉर्म आपको दिख रहा है राइट हैंड साइड पे, ये भरना है। इसमें स्टेट का नाम आ जाएगा, डिस्ट्रिक्ट का आ जाएगा, ब्लॉक का आ जाएगा, ठीक है, पीएससी का, सब सेंटर का नाम आ जाएगा, और whether sub centre oblique ANM area has full time ANM वहाँ पे है या वेकेंट है या टेम्प्रेरी है, जो भी है यहाँ पे आ जाएगा। Name of ANM with mobile number यहाँ पे आ जाएगा, और number of ASHA working sub centre oblique ANM area तो यहाँ पे आ जाएगा। तो ये वो प्लानिंग है जिस प्लानिंग के हिसाब से anm द्वारा जो है आशा वर्कर को फील्ड में भेजा जाएगा। तो ये वो प्लानिंग आपको सबसे पहले बनानी है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप देख लीजिए, write the name of all village, जितने भी आपके अंडर विलेज आ जाते हैं सभी के नेम आ जाएंगे, ठीक है। तो ये अर्बन है, एच आर ए हैं, साइट्स हैं, तो ये सारे आ जाएंगे ना। और एच आर ए में थोड़ा सा ध्यान रखना है, कुछ ऐसे भी व्यक्ति होते हैं जो थोड़े टाइम यहाँ रहते हैं और थोड़े टाइम कहीं और चले जाते हैं, ठीक है। तो उनको टीका हमने नहीं लगाना है, तो हमने उन्हीं को टीका लगाना है जो परमानेंट यहाँ पे रहते हैं, ये कम से कम तीन साल यहाँ पे रहते हैं, उनको हमने टीका लगाना है। तो आगे आ जाएगा एस्टिमेटेड हाउस होल्ड नंबर आ जाएंगे यहाँ पे, है ना। आगे आ जाएगा risk area H R A yes और नो, इफ़ येस तो यहाँ पे कोड आ जाएगा। कोड सबसे नीचे आपको दिए होंगे, तो ये आपको कोड दिए हुए हैं। एच आर ए का वन आ जाएगा, ठीक है, स्लम विद माइग्रेशन, ठीक है, ये टू आ जाएगा, थ्री ब्रिक के रिलेटेड आ जाएगा, फोर कंस्ट्रक्शन साइट के रिलेटेड आ जाएगा। तो ऐसे आप देख लीजिए सारे जितनी भी कैटेगरीज हैं यहाँ पे आ जाएंगे, है ना। तो ये anm द्वारा बनाया जाएगा, एम ओ चार्जेस के भी साइन होंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आगे आ जाएगा, कोड आने के बाद आगे आ जाएगा नेम ऑफ आशा। तो आशा या फिर टीबी चैंपियन का नाम यहाँ पे आप लिख सकते हैं जो ये काम करेंगे। और यहाँ पे आ जाएगा आपका name and contact number of person doing head count, जो हेड काउंट सर्वे कर रहे हैं उनका नाम आ जाएगा और कॉन्टैक्ट नंबर आ जाएगा, है ना। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सर्कल कर लीजिए कि आशा वर्कर जा रही हैं तो उनका आ जाएगा, अगर टीबी चैंपियन जा रहे हैं तो उनका आ जाएगा, ठीक है। तो name and contact number of local influence, है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा नाम और कॉन्टैक्ट नंबर अगर कोई लोकल कर रहे हैं तो, है ना।
और नेक्स्ट आपका आ जाएगा यहाँ पे date planning to conduct head count survey from to, ठीक है। और यहाँ पे विलेज आ गया, यहाँ पे डेट्स आ गई, ठीक है। एम इंचार्ज इंश्योर कर लें कि सेम डेट पे, ठीक है, और सेम विलेज पे जो है सर्वे जो है कंप्लीट होना चाहिए। तो ये पूरा फॉर्मेट जो है इसके अकॉर्डिंग ही आशा वर्कर सर्वे करेंगी। तो अब हम डिस्कस करेंगे कि आशा वर्कर सर्वे कैसे करेंगी, कौन सा फॉर्मेट भरेंगी, वो सारा डिस्कस करेंगे। अब सब ये आ गया आशा वर्कर का फॉर्मेट, जो आशा वर्कर ने जो है फॉर्मेट भरना है सर्वे के दौरान, ठीक है। तो एक दिन में मिनिमम 25 से 30 घर आशा वर्कर ने जो है करने हैं कंप्लीट, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू जो anm ने बनाया होगा रोस्टर वो देख के। तो अगर हम बात करें सबसे पहले जब आप घर जाएंगे, ठीक है, पहले ये फॉर्म पूरा भरना है। जब आपने फॉर्म कंप्लीट कर लिया ये वाला, उसके बाद आपने जो है घर पे क्या निशान लगाना है वो हम देख लेते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं लिखा है हेड काउंट सर्वे ना, health worker to plan and conduct the survey only during non R I and non I M I days and ensure complete within 15 days for an area 25 to 30 household to be covered every single day. तो ये चीज़ आप देख सकते हैं। Health worker to fill the survey formats and will pre-register eligible beneficiary in TB-WIN portal as fresh entries. तो आप देख सकते हैं house marking for head count survey. तो आशा वर्कर ने क्या करना है, सबसे पहले अपना फॉर्मेट जो है घर में जाके भर लेना है पूरा। जब उन्होंने फॉर्मेट भर लिया उसके बाद उन्होंने क्या करना है, जो पहला खाना है फॉर्मेट का, जैसे हाउस नंबर डालना वहाँ पे, जैसे मान लो नंबर 1 हाउस डाल दिया, ठीक है, और नीचे डाल देनी है डेट, जैसे मान लो आज है 14 12 23, ये डेट डाल दी। और यहाँ पे ये बीच वाला दिख रहा है ये एरो डालना है, उसके बाद वो किस घर में गई, किस डायरेक्शन में गई, ताकि जो ऑडिट करने आएंगे वो उसी डायरेक्शन में चेक करेंगे, ठीक है। तो उसके बाद आपने यहाँ पे छोटा ए बड़ा बी भी लिखना है, ठीक है, छोटा ए बड़ा बी। तो छोटा ए और बड़ा बी का मतलब हो गया ADULT BCG, है ना। तो छोटा ए बड़ा बी डाल दिया और 1 लिख दिया, यहाँ पे डायरेक्शन डाल दी और नीचे डेट लिख दी। हाँ, अगर उस घर में कोई एलिजिबल है जिसको टीका लगना है तो फिर आपने ऊपर सर्कल करना है। इस सर्कल का मतलब हो गया कि उस घर में जो है बंदा एलिजिबल है, ठीक, एक बंदा एलिजिबल है, जितने भी बंदे एलिजिबल है, तो वहाँ पे आपने जो है सर्कल कर देना है। इससे हमें क्लियर कट जो है, जो भी ऑडिट करने आएगा उसको पता लग जाएगा कि यहाँ पे एलिजिबल बेनिफिशियरी रहते हैं, ठीक है। तो और सर्कल का मतलब हो गया एलिजिबल बेनिफिशियरी रहते हैं, और एरो का मतलब हो गया इस घर के बाद आप किस घर, किस डायरेक्शन में आप जो है नेक्स्ट घर आपने किया, ठीक है। तो ये है अपने मार्क सर्वे जो फॉर्म भरने के बाद आपने ये मार्क जो है घर में चौक से जो है बनाना है, चौक आपको जो है मिल जाएगी। तो अब हम आते हैं आशा वर्कर ने जो फॉर्म भरना है घर जाके, ठीक है। सबसे पहले उन्होंने अपना नाम, मोबाइल नंबर, डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, और anm का नाम, ग्राम पब्लिक वार्ड का नाम, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट का नाम, ब्लॉक का नेम, ये सारा लिख लेना है ना। और उसके बाद सबसे पहले आप आ जाएंगे कॉलम नंबर ए पे, ठीक है। वयस्क bcg टीकाकरण सर्वेक्षण संख्या और घर का पता चूल्हे के अनुसार पते के साथ पिन कोड का भी उल्लेख करना है, यानी कि आपने वहाँ पे एड्रेस लिखना है, हाउस नंबर लिख देना है और एड्रेस लिख देना है पूरा पिन कोड के साथ, ठीक है। अगर एक चूल्हा जलता है तो एक घर हो गया, दो चूल्हे जलते हैं तो वो दो घर आ जाएंगे, है ना, दो हाउस नंबर आ जाएंगे। तो सबसे पहले आ जाएगा मुखिया का नाम, तो परिवार के मुखिया का नाम आ जाएगा यहाँ पे सबसे पहले, ठीक है, बी कॉलम में। जैसे मान लो राम परिवार का मुखिया है, जो घर का बड़ा होता है, तो राम का नाम आ गया। परिवार में कितने वयस्क सदस्य हैं, मीनिंग कि परिवार में कितने अठारह प्लस, अठारह प्लस सदस्य हैं। मान लो किसी परिवार में चार अठारह प्लस है, टोटल छः मेंबर हैं, छः में से तीन मान लेते हैं अठारह प्लस हैं, तो यहाँ पे तीन आ जाएगा, तीन अठारह प्लस हैं, ठीक है। नेक्स्ट आ जाएगा पात्र असुरक्षित व्यक्ति का नाम, पहला, मध्य और उपनाम। तो ये चीज़ आप हटा दीजिए। तो यहाँ पे अठारह प्लस जितने भी व्यक्ति होंगे उस घर में उन सभी का नाम आ जाएगा, ठीक है। जैसे राम आ गया पहला, जो घर का मुखिया था, फिर श्याम आ गया तीसरा, ठीक है, और थर्ड मीना आ गई कोई, ठीक है। तो ये तीन हमने जो है नाम भी लिख दिए जो अठारह प्लस पॉपुलेशन है उनके। बेशक वो एलिजिबल हैं या नहीं है, तो जो भी अठारह प्लस होंगे उन सभी के नाम आएंगे, ठीक है। और प्री रजिस्ट्रेशन भी सभी की होगी जो अठारह प्लस हैं। तो नेक्स्ट आ जाएगा कोड का उल्लेख। ये कोड दिए हैं, नंबर एक कोड आ गया आपका जिनको टीबी पिछले पाँच वर्षों में था। नंबर टू कोड आ गया आपको टीबी रोगियों का संपर्क पिछले तीन वर्षों तक। नंबर थ्री आ गया बीएमआई, जिनका जो है अठारह या उससे कम है, यानी कि अत्यंत दुबले पतले लोग जो होते हैं अठारह साल से ऊपर और जिनका वेट पैंतालीस या उससे कम हो, तो वो देखने से पता लग जाता है, है ना। तो फोर्थ कोड आ गया स्वयं सूची पूर्व में वर्तमान, यानी कि जो स्मोकिंग करते हैं ना, धूम्रपान करते हैं, इसमें करंट भी करते हैं और पहले करते थे। पाँच में आ गया स्वयं सूचित मधुमेह रोगी, यानी कि जिनको शुगर है। और छठवीं में आ गया सिक्सटी वर्ष से ज़्यादा आयु के व्यक्ति, ठीक है। अगर मान लो राम है, राम को टीबी भी था तो यहाँ वन कोड आ जाएगा, कोमा। राम साठ साल से ऊपर भी है तो यहाँ सिक्स भी आ जाएगा, ठीक है। श्याम अगर मान लो टीबी के संपर्क में आता है तो यहाँ पे दो आ जाएगा, ठीक है, बट वो सात से नीचे तो दो ही रहेगा। अब जैसे मीना है कोई, है ना, थर्ड नंबर वाली, तो उनको शुगर है तो सिर्फ शुगर ही है तो वो पाँच नंबर पे है, पाँच लिखा जाएगा कोड, ठीक है। नेक्स्ट आ जाएगा दो हफ्ते से ज़्यादा समय से खांसी या दो हफ्ते से ज़्यादा बुखार या वजन में गिरावट या बलगम है। अगर यहाँ पे हाँ है तो उनको आपने करंट जो सब सेंटर या पीएससी लेवल पे जांच करने के लिए भेजना है और जो बलगम है वो भी उनका लेके टेस्ट करवाना है, ठीक है। अगर यहाँ पे हाँ आया तो, है ना। फिर नेक्स्ट आ जाएगा निम्नलिखित कंसीडर नहीं करने हैं, तो ये नहीं कि 18 साल से कम आयु के तो हमने पहले निकाल दी, यहाँ पे नहीं लेने हैं, ठीक है। सेकंड नंबर पे सहमति नहीं दे सकते, मतलब कि कोई मान लो मेंटली ठीक नहीं है बंदा, इसका मतलब है कि कोई बंदा दिमागी तौर पे ठीक नहीं है तो वो अपनी सहमति कैसे दे सकता है, तो इसका मतलब ये है। मान लो राम है, अब ये मेंटली तौर पे ठीक नहीं है तो वो सहमति नहीं दे सकता, तो यहाँ पे जो है नो आ जाएगा फिर, है ना, यहाँ पे नो आ जाएगा। फिर आगे के सारे उसके ब्लैंक रहेंगे, वो अपने लाइन से ऐसे ब्लैंक कर देने हैं, वो हमने नहीं भरने हैं, क्योंकि जब वो एलिजिबल ही नहीं है तो हमने उसका अगला डाटा नहीं भरना है, ठीक है। अब शाम है, ठीक है, शाम है, अब इनमें से जैसे कोई भी चीज़ वो फाउंड नहीं करता तो यहाँ पे यस आ जाएगा शाम के लिए, ठीक है। अगर शाम के लिए यहाँ पे यस आ गया तो आगे क्या ये वयस्क व्यक्ति bcg टीकाकरण के पात्र है, तो यहाँ पे हाँ आ जाएगा, ठीक है। यदि हाँ आ जाएगा फिर आगे उसका जेंडर आ जाएगा, डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है पहले का तो ब्लैंक हो गया सारा, ठीक है। सेकंड का यहाँ पे मेल फीमेल आ जाएगा, डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी, मोबाइल नंबर आ जाएगा। हाँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टीका में भाग लेने की इच्छा है या नहीं, ठीक है। तो ये कंसेंट हो गया एक टाइप पे, एक कंसेंट आप अभी ले लेंगे और दूसरा कंसेंट जब टीका लगेगा तब लेंगे ना, वो रिटर्न में वहाँ पे साइन भी होंगे। तो टीका में भाग लेने की इच्छा है या नहीं, ठीक है, तो यहाँ पे आपने लिखना है हाँ है तो यहाँ पे हाँ लिख देना है। अगर नहीं है तो यहाँ पे ये रीज़न दिए हुए हैं, इनमें से आपने नंबर डाल देना है। एक रीज़न है वयस्क bcg टीकाकरण की जानकारी नहीं है, दूसरा असुविधाजनक स्थान है यानी कि असुविधाजनक समय है, यानी कि उस टाइम पे वो वहाँ नहीं आ सकते, ठीक है, जरूर ज़रूरत महसूस करना, ठीक है। पांचवा है समय के सत्र के दिनों में उपलब्ध नहीं है, यानी कि वो आगे पीछे काम करते हो उस टाइम वो वहाँ पे है नहीं। छठवां है दुष्प्रभावों से चिंतित है, इंजेक्शन का डर है। साथ में वेतन हानि के लिए चिंतित, यानी कि अगर वो वहाँ पे आए तो उनका सैलरी कट जाएगी। एट्थ है समुदाय में किसी भी दुष्प्रभाव से होने सुना है या मीडिया में नकारात्मक वैल्यू सुनी है या फिर बात सुनी है, ठीक है। और दसवां है कोई भी अन्य कारण हो सकता है। तो अगर इनमें से कोई कारण है ठीक है, अगर नहीं है तो आप यहाँ पे टेन लिख सकते हैं कि कोई अन्य कारण है, ठीक है। तो पहले का आ गया, दूसरे का आ गया, तीसरा मीना आ गई, ठीक है। तो मीना का भी अगर इनमें से कोई नहीं आता तो सारी चीज़ें आएंगी, अगर इनमें से कोई आ जाता है तो उनका भी ब्लैंक हो जाएगा। तो 18 प्लस जितने भी एलिजिबल हैं प्री रजिस्ट्रेशन सभी की होगी, बेशक वो टीका लगाना चाहता है या टीका लगाना नहीं चाहता है। तो आपको पता लग गया होगा कि किस प्रकार आपने जो है आशा वर्कर्स ने ये जो है फॉर्मेट फिल करना है। फिल करने के बाद उन्होंने जो है अपने कंसर्न सब सेंटर में anm के पास जो है वो दे देना है। फिर उसके बाद एक टैली शीट बनेगी, ठीक है, जिसमें जो है जितने भी ड्यू होंगे, जिनके भी जो है ड्यू लिस्ट भी कहते हैं टैली शीट को, जितने भी लोग जिन्होंने की टीका लगाना है उसकी फाइनल लिस्ट बनेगी। वो सब सेंटर के बाद पीएससी लेवल पे कंपाइल होगी, ठीक है, पीएससी के बाद सीसीपीज के पास जाएगी, ठीक है, फिर ब्लॉक में जाएगी। तो आज की वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे कि हमने जो है किस प्रकार जो है आशा वर्कर को ये फॉर्मेट हमने बनवाना है। I hope आज की वीडियो आपको अच्छी लगी। वीडियो को लाइक कीजिए, सभी दोस्तों का शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.